दोस्तो आर सीबी और लखनों के मैच के दौरान के अल राहूल के विकेट पर हमें एक दिल्चस्क बाके देखने को मिला। जिहां दोस्तो दरसल आठ वेवर की आकरी गेंद को हर्शल पर्टेल ने लेक साइट की और फिका। लेकिन के एल राहूल ने मिस कर दिया और गेंद दिनेश कार्टिक के हाथों में चली गई। इसके बाद हर्शल पर्टेल ने कैच आउट की अप्पील जरूर की लेकिन फिर अफबायर ने लेक बाइस का इशारा किया। हाला कि आर सीबी का कोई भी खिलाडी रिव्यू लेने के उमीद में नहीं थे। सभी को लगा कि ये नॉट आउट है और रिदू लेने का समय लगधग जा चुका था। लेकिन फिर अंतिन समय ने विराट कोहली ने फैप को रिव्यू लेने के लिए कहा। और इसके बाद जब रिप्ले देखा गया उसके बाद सभी का रियक्शन देखने लाइक था। क्योंकि रिप्ले में साफ तोर पर दिखा की ये आउट है। इसके बाद विराट कोहली पूरी तरह जोश में आगे थे। खुद बैच्समैन के अल राहूल भी चौक है। उन्हें भी एकीम नहीं हो रहा था। विराट के एक फैसले ने लगभग मैच को पलट दिया था। दोस्तों क्या आर सीबी इस सीजन प्लेओफ के लिए क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं हमें कमेंट कर जरूर बताएं।